कान में आपके चीटी चली जाए तो क्या करें बात बड़ी छोटी सी है लेकिन बहुत गंबीर इस्तिती है दोस्तों कान में अगर आपके चीटी चली गई तो हमें क्या करना चाहिए क्योंकि दोस्तों अगर कान में आपको चीटी अगर चली जाती है तो जानलेवा इस्तिती हो जाती है क्योंकि चीटी चोटी सी है लेकिन एक हाथी को भी परशान कर जकती है दोस्तो बहुत भार क्या है जैसे 12 का मोसम है कान में कोई कीडा या पार्टिकुलर जीटी चली गई क्या होता है कि हमें intense jokies irritation होता है और हम बहुत बार के लिए टो सबसे पहले दोस्तों मैं आप को बता तेता हूं कि क्या करना चाही दोस्ति शीर को डो बज़े चीटी चले prena gira सोय वाला तोवा कि इन जो को पार्ट इसको नहीं कट पलें लेस्प कि अगो शहीं उससे दोस्तों क्या होगा कि कान के आगे पर्दा है, पीछे हमारा आमने बंद कर लिया, तो जो कान के अंदर जो oxygen थी, वो पूरी खतम हो गई, एंड वो जो insect था, वो जो CT थी, वो kill हो गई, तो kill होने से क्या होगा, उसकी जो moment थे वो रुख गई, क्योंकि दोस्तों कान बह दे डॉक्टर नहीं है, तो आपको सबसे पहले उसको kill कर लेना है, जिससे उसकी moment नहीं हो, and kill करने की बाद में ध्यान रहे, जो most जो problem होती है, जो लोग गड़बड करते हैं, मैं बता रहता है, उंची, इमटी से, या किसी ना किस से उसको निकालने की कोशिस करते हैं, दो दूसरे दिन डॉक्टर का आके निकला सकते हो, रात बर में पढ़े रहने से एक दिन में कुछ नहीं होता, लेकिन बहुत बार क्या जाने अंजाने में bleeding हो गई, उस चीर्टी की कारण आपको problem नहीं हो, लेकिन पर्दे में injury की कारण problem हो गई, इसलिए आपको कहा है, कोई कान के अंदर, जो है आपने oil डालके, जिससे उसके moment नहीं हो पाएंगे, आपको इसको प्रेस कर लिया, प्रेस करने के बाद अंदर वो कील हो गया, उसके बाद उसको जब patient हमारी पांस आता है, तो एक vacuum cleaner होता है, उससे vacuum वाले से उसको दोस्तों बिलकुल निकाल दिया जा कि कान के अंदर अगर चीटी चली जाए, तो हमें क्या करना चाहिए, unnecessary जो है उसको निकालने की कोशिस नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आप उसको निकाल नहीं पाएंगे और कान में injury हो जाएगी, thank you